हेलो सब मेरा विजय। दोस्तों आज ना मेरे पास में Xiaomi का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता Xiaomi 14T Pro smartphone है, जो कि भाई कुछ मंथ्स पहले चाइना में लॉन्च हुआ था Redmi K70 Ultra के नाम से। हमने इसको रिव्यू किया था, आपको बताया भी था कि 14T Pro के नाम से ग्लोबली ये वाला फोन लॉन्च हो सकता है। फाइनली दुबई की मार्केट में लॉन्च हो चुका है और भाई क्या देर आए दुरुस्त आए वाली चीज हुई है। यहाँ पे लाइका के कैमरास के साथ में लॉन्च करा गया इस वाले फोन को, जो कि K70 Ultra के कैमरास से मच बेटर है। Also we have the AI features on this phone. क्या कुछ मिलता है, क्या इंडिया में लॉन्च होगा ये वाला फोन या फिर नहीं होगा, दुबई में क्या प्राइस रखा गया है, सारी चीजों के बारे में आगे इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जिसके लिए दोस्तों वीडियो में एकदम एंड तक बने रहिएगा। And having said that, let's get started. देखो भाई unboxing करते हैं Xiaomi 14T Pro की। और जब मैंने unboxing करी मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करा था। फर्स्ट टाइम Xiaomi में इनफैक्ट मैं ये नोटिस कर रहा हूं कि भाई बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं है। तो भाई हमें अपना फोल्डर मिलता है जिसके अंदर इसकी type A to type C वाली केबल है and we have the case of this phone. मतलब चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स अभी तक स्किप नहीं कर रहे थे, but on this phone Dubai में एटलीस्ट uh, कुछ मार्केट्स में इन लोगों ने चार्जर दिया है 120 वॉट का, लेकिन दुबई में एटलीस्ट इस वाले फोन के साथ में चार्जर नहीं आता है। सबसे पहले दोस्तों डिजाइन के बारे में बात करते हैं Xiaomi 14T Pro की। तो भाई ये फोन जैसे ही मैं हाथ में उठा रहा हूं ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई कोई बहुत ही तगड़ा रगेड फोन मैंने अपने हाथ में पकड़ा है, because ये आर्मर एल्यूमिनियम के साथ में आता है। इवन जो इसका पावर बटन है यहाँ पे ये टेक्सचर आप देख सकते हो, काफी सॉलिड सी मिलिट्री ग्रेड बिल्ड यहाँ पर देके रखी हुई है। ग्लास का वर्जन कौन सा यूज करा है वो तो Xiaomi ने कोई भी मेंशन नहीं करा है, but it's a very tough glass as well, ऐसा Xiaomi बोलता है। यहाँ पर भाई स्क्रीन गार्ड प्री इंस्टॉल्ड आता है इस वाले फोन के साथ में, एंड इन हैंड फील जो निकल के आ रही है दोस्तों इस वाले फोन के साथ में वो भी काफी ज्यादा अच्छी है। सिर्फ 8.2 मिलीमीटर स्लिम है ये वाला फोन एंड 209 ग्राम्स वेट करता है। कंसीडरिंग कि ये ग्लास वाला फोन है, मेटल डाल के रखा हुआ है, एल्यूमिनियम यहाँ पर काफी ज्यादा सॉलिड है, जो कि मुझे इसके वेट एंड डायमेंशन काफी ज्यादा अच्छे लगे। Also IP68 dust and water resistant ये वाला फोन, बट भाई ये नेक्स्ट लेवल लेके जाता है बिकॉज ये 2 मीटर तक सबमर्ज हो सकता है compare to 1.5 metre on other phones. और ये जो टाइटन ब्लैक कलर है ना इसका, ये मुझे 7 आउट ऑफ 10 लगा, बिकॉज ये जो पीछे स्पार्कलिंग फिनिश आ रही है ना इस वाले फोन की, ये मुझे थोड़ी सी जेनेरिक लगती है, भले ही वो हम वन प्लस के 12 के साथ में एक्सपीरियंस करें या फिर इस वाले फोन के साथ में। ऑल्सो 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक नहीं है, जैसे कि सारे ही प्रीमियम फोन्स में नहीं आता है, but we have the IR sensor, जैसे कि Xiaomi के सारे ही फोन्स में हमें मिल ही जाता है, रिमोट कंट्रोल की तरह एक्ट करता है दोस्तों ये वाला। फिर डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो भाई डिस्प्ले के साथ में बहुत ज्यादा इंप्रेस्ड हूं। सबसे पहले तो आप बेजल्स देखो भाई, ऑलमोस्ट मतलब ना के बराबर बेजल्स डाल के रखे हुए हैं, काफी एक प्रीमियम ग्रेड वाली डिस्प्ले है। 6.67 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले है। और भाई यहाँ पर एक चीज के साथ में बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ इसका रिफ्रेश रेट। ये भाई 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। गेमिंग वगैरह के लिए ना मतलब ये टारगेट करा जा रहा है एकदम, स्पेशली इन दुबई, बिकॉज ये वाला फोन MediaTek के Dimensity 9300 9300 Pro chipset के साथ में आता है, जो कि इस वक्त की जब मैं ये वाली वीडियो बना रहा हूँ one of the fastest chipset available है। 9400 ऑब्वियसली बिल्कुल अराउंड द कॉर्नर है, कुछ हफ्ते में उसके फोन आने लग जाएंगे, वो भी हम रिव्यू करेंगे, जिसके लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। But for now this is one of the fastest phone available. And सिर्फ रिफ्रेश रेट नहीं, इवन जो इसकी ब्राइटनेस है ना वो भी भाई 4000 निट्स तक पीक चली जाती है। ये एचडीआर कंटेंट वगैरह में बहुत ज्यादा काम आने वाली है आपको। एंड भाई जो फीचर्स देके रखे हुए डिस्प्ले के, जैसे कि एआई फीचर्स जो कि फर्स्ट टाइम किसी फोन में नोटिस करे हैं Xiaomi के, यहाँ पे एआई से एनहेंस हो रही है डिस्प्ले बहुत सारी, जैसे कि ये super resolution, AI HDR enhancement and MEMC mode, ये सारे फीचर्स मैंने ऑन करके रखे हैं to get the best quality out of the display of the smartphone. Performance के बारे में बात करते हैं दोस्तों, बिकॉज ये मतलब one of the most highlighting part है इस वाले फोन का। आता है भाई Dimensity 9300 चिपसेट के साथ में, और 1TB वाला वर्जन है मेरे पास में, मतलब इस वाले फोन का, जो कि दुबई में प्राइस अप्रोक्सीमेटली मुझे 2400 दिरहम का पड़ा। इंडिया के 50 से बावन हजार रुपीस कन्वर्ट होते हैं। लेकिन अगर आप इसका 512 जीबी वर्जन लेते हो तो वो आपको और कम में मिलेगा दुबई में, लगभग 48 टू 50,000 इंडियन रुपीस कन्वर्ट होते हैं। जिस चीज ने मुझे इंप्रेस कर गया वो है दोस्तों इसके बेंचमार्क स्कोर्स। मतलब परफॉर्मेंस को ना कैलकुलेट करने के लिए हम लोग बेंचमार्किंग एप्स के थ्रू करते हैं, तो भाई मल्टी कोर के स्कोर्स देखो आप गीक बेंच में इसके 7203, मतलब माइंड ब्लोइंग है, फास्टेस्ट है compare to the even the Snapdragon 8 Gen 3, इससे पंगा नहीं ले सकता वो वाला चिपसेट भी। और जब जीपीयू मैंने टेस्ट करा भाई तो वहां पर भी it will blow your mind, 15,000 के जीपीयू स्कोर्स निकल के आए हैं। अगेन अगर आप इसको पहले के लास्ट ईयर वाले मॉडल के साथ में कंपेयर करते हो स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के साथ में, तो काफी ज्यादा तगड़ा जंप है यहाँ पर इन जीपीयू एज वेल। ये हो गया गीक बेंच। फिर मैंने भाई एंटूटू टेस्ट करा, गेस व्हाट, 2 मिलियन डेफिनेटली क्रॉस करा है, लेकिन भाई 21 लाख पचास हजार के स्कोर्स निकाल के दिए हैं। Again the fastest on any other smartphone. फिर भाई जो स्टोरेज एंड रैम के स्कोर्स हैं वो हाईएस्ट हैं जो कि आज तक मैंने किसी भी फोन में रिकॉर्ड करे हैं। इट्स 2.1 लाख एंड भाई जो रैम है वो DDR5X है, स्टोरेज UFS 4.0 वाला है, 1TB है, तो मतलब यही कुछ मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। जब मैंने सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट करा तो भाई ये वाली chipset one of the best निकल के आई है on any other smartphone, flagship smartphone से अगर कंपेयर करें तो 91% का भाई इसने स्कोर निकाल के दिया है, मतलब बहुत ही ज्यादा ऑसम है ये चीज। बेस्ट पार्ट पता है क्या है कि ये वाला फोन भाई हीट नहीं हुआ, सीपीयू थ्रॉटल में अच्छे अच्छे फोनों की हवा निकल जाती है। हमने जितने ही फ्लैगशिप फोन आज तक टेस्ट करे हैं वो 40 डिग्री डेफिनेटली क्रॉस मारते हैं, कुछ कुछ फोन तो भाई 50 डिग्री क्रॉस मार जाते हैं। ये वाला फोन 36 डिग्री के आसपास ही टच किया, विच इज रियली गुड. और यहाँ पर एक और चीज बहुत ज्यादा गुड हो जाएगी अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे दोस्तों, बिकॉज सब्सक्राइब करना आपके लिए एकदम फ्री है।
उसके बाद बात करें और फीचर्स की परफॉर्मेंस में तो ब्लूटूथ 5.4 मिल जाता है, latest version of Bluetooth, WiFi 7 मिल जाता है, again latest version of WiFi as well, और भाई एनएफसी भी मिल जाता है। और भाई जो हैप्टिक्स निकल के आ रहे हैं ना स्पेशली, मतलब वो इस वाले फोन के बहुत ज्यादा तगड़े हैं। कहीं पर भी अगर आप टच कर रहे हो जो फीडबैक आपको मिल रहा है ना वो बहुत सही निकल के आ रहा है। और मैं दिल से चाहता हूं कि ये वाला फोन भाई इंडिया में लॉन्च हो जाए, बिकॉज इंडियन जो मेरे यूजर्स हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, वो भाई गेमिंग सेंट्रिक ऑडियंस है। बहुत लोग गेम खेलते हैं, परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा मैटर करती है, चिपसेट बहुत ज़्यादा मैटर करती है। Considering the price of this phone, Dubai में Xiaomi के फोन्स महंगे ही आते हैं इंडिया के कंपैरिजन में। मैं मानता हूं कि इंडिया में ये वाला फोन इजीली 40-45 थाउजेंड का ये लोग लॉन्च करेंगे। अगर टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला वर्जन भी लॉन्च करते हैं तो भी भाई मैं बोलूंगा कि परफॉर्मेंस वाइज बिल्कुल वर्थ है ये वाला फोन, डेफिनेटली आना चाहिए। लेकिन भाई चांसेस बहुत कम है, बिकॉज पिछले जितने भी वर्जन आए हैं टी सीरीज वाले, भले ही वो ट्वेल्व टी हो थर्टीन टी हो, वो सब इंडिया में लॉन्च इन लोगों ने करे नहीं है सैडली। इस वाले फोन के साथ में भी सेम ही कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं। अब भाई एक और हाईलाइटिंग पार्ट इस फोन के लाइका के कैमरास को मैंने टेस्ट किया। भाई मैं यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस जो है मेरी मिड लेवल पे थी, बिकॉज ये एक मतलब फ्लैगशिप वाला फोन नहीं है, परफॉर्मेंस सेंट्रिक फोन है, लेकिन इस वाले फोन ने मेरी एक्सपेक्टेशंस को यहाँ पे एक्सीड कर दिया। और मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज जो कैमरा सेटअप है 50 मेगापिक्सल का f1.6 जो कि एक काफी बड़ा एपर्चर होता है अपने आप में, वो मेन सेंसर के अंदर है। OIS यहाँ पर देके रखा हुआ है मेन सेंसर में। 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जो कि एक बहुत ही हाई रेजोल्यूशन टेलीफोटो लेंस है दोस्तों, f2.0 का यहाँ पर एपर्चर है। और ये भाई 2.6x का ऑप्टिकल जूम एंड 30x तक का डिजिटल जूम हमें प्रोवाइड करा सकता है। मतलब जो पोर्ट्रेट शॉट्स निकल के आएंगे वो काफी अच्छे निकल के आएंगे। Then we have the 12 megapixel ultra wide sensor जो कि f2.2 के एपर्चर के साथ में आता है। इसका रेजोल्यूशन यहाँ पे ठीक ठीक है। और अगर फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करते हैं तो यहाँ पर भी इंप्रेसिव है, 32 मेगापिक्सल का front facing camera with f2.0 aperture. और भाई मैंने इस वाले फोन के साथ में बहुत सारी फोटोज क्लिक करी है और उसको कंपेयर करा है विद द आईफोन 16 प्रो, बिकॉज भाई मैं आपको एक रेफरेंस देना चाहता था कि अगर इस वाले कैमरा को हम कंपेयर करते हैं with the best camera on the planet on a smartphone तो कैसा निकल के आ रहा है। सबसे पहले ये प्राइमरी इमेज आप देख सकते हो जो कि इसके मेन सेंसर से क्लिक करी हुई। यहाँ पर मैं कुछ ज्यादा डिफरेंस देख नहीं पा रहा हूँ अपनी स्क्रीन के ऊपर। फिर भाई ये पोर्ट्रेट वाली फोटो ली है, यहाँ पर भी जो Xiaomi के कलर्स वगैरह हैं वो बिल्कुल नेचुरल निकल के आ रहे हैं और काफी अच्छे निकल के आ रहे हैं। आईफोन मुझे बल्कि इसके कंपैरिजन में ज्यादा बूस्टेड नजर आ रहा है। ये लास्ट इमेज मैंने आईफोन के कंपैरिजन में ली है विच इज अ सेल्फी। ये एक पोर्ट्रेट वाली सेल्फी है। यहाँ पर निराश कर गया मुझे ये वाला फोन, मतलब ये मेरा जो चेहरा है आप देख सकते हो बिल्कुल डार्क बना दिया बिकॉज पीछे से ना लाइट आ रही थी तो एक्सपोजर अच्छे से यहाँ पर मैनेज कर नहीं पाया है मैं बोलूंगा। मैंने डे लाइट में इसकी वीडियोस भी रिकॉर्ड करी है आईफोन के साथ में कंपेयर करते हुए, आप आगे देख सकते हो।
गाइस ये वाली वीडियो रियर फेसिंग कैमरा के साथ में रिकॉर्ड हो रही है at 4K 60 frames per second. To make this more interesting मैंने इसको आईफोन 16 प्रो के साथ में कंपेयर किया है। uh, वैसे Xiaomi जो है वो 8K 30 frames per second तक कर सकता है, जो कि मुझे लगता है कि थोड़ा सा गिमिकी रेजोल्यूशन है राइट now on smartphones.
They are not that capable, but 4K जो है कैसे रिकॉर्ड कर रहे हैं दोनों ही फ़ोन्स, कैसे स्टेबलाइजेशन आ रहा है, आप साइड बाय साइड देख सकते हो दोनों ही फ़ोन्स का।
अब गाइस ये वाली वीडियो रिकॉर्ड हो रही है 4K 30 frames पर सेकंड पे with the front facing camera, because जो आईफोन है वो तो 60 फ्रेम्स पर सेकंड तक कर सकता है, लेकिन Xiaomi फ्रंट फेसिंग के साथ में 4K 30 तक ही कर सकता है। तो मैं दोनों में इक्वल पे कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि जो बैकग्राउंड के कलर्स आ रहे हैं वो ऑन द आईफोन ज़्यादा बैलेंस्ड, अ, आ रहे हैं compare to the Xiaomi। And भाई स्टेबलाइजेशन कैसे निकल के आ रही है दोनों ही फ़ोन में वो भी आप देख ही सकते हो। मैं थोड़ा सा आपको रन करके दिखा देता हूँ डिसेंट स्पीड पे। This is how the exposure looks on both the phones.
ये थी दोस्तों डे लाइट वाली वीडियोस। स्मूथनेस ऑब्वियसली आईफोन की काफी ज्यादा अच्छी निकल के आ रही है, बट ये वाला फोन भाई 8K 30 frames पर सेकंड तक रिकॉर्ड कर सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि 4K 60 will be the best resolution, because जो साइज आता है फुटेज का वो काफी अच्छा आता है, स्टेबलाइजेशन काफी अच्छी निकल के आती है। तो मैं 4K 60 frames पर सेकंड यूज करने वाला हूँ, बट जो स्टेबलाइजेशन निकल के आ रही है, जो कैमरा निकल के आ रहा है फॉर द प्राइस, मुझे यहाँ पे डिसेंट लगा इस वाले फोन का। फिर मैंने मल्टीपल और इमेजेस, अ, क्लिक करी है, जैसे कि ये वाली इमेज आप देख सकते हो, ये भाई इसके वाइड एंगल से क्लिक करी है, एंड देन ये वाली आप देख सकते हो, ये वन एक्स पे क्लिक करी है, एंड देन ये टू पॉइंट एट एक्स वाली टेलीफोटो वाली इमेज हमने क्लिक करी है, ये फाइव एक्स वाली, ये भी टेलीफोटो लेंस से आई है इसके, एंड देन ये थर्टी एक्स जूम वाली है। ये जो आप, अ, फ्लेयर देख रहे हो ना, ये जो ग्लास है, मतलब मैं अंदर था होटल के, ग्लास का फ्लेयर है, कैमरा में ऐसे, अ, कुछ भी इशू नहीं है। पोर्ट्रेट फोटोग्राफी इसके साथ में बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बिकॉज पोर्ट्रेट में हमारे पास में भाई चार मोड है, which is a twenty three M M, thirty five M M, sixty M M and seventy five M M. तो काफी प्रोफेशनल सी नेमिंग है इसकी। वैसे ये लोग simply one X two X ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन फिर प्रोफेशनल नहीं लगता, तो इन लोगों का फायदा नहीं होता। यहाँ पर इमेजेस के ऊपर नजर डालते हैं पोर्ट्रेट की, तो आप ये वाली इमेज देख सकते हो, एंड देन ये थोड़ी सी जूम्ड इन, ये थोड़ी सी और जूम्ड इन, एंड देन ये थोड़ी सी और जूम्ड इन। एज डिटेक्शन वगैरह अच्छा सा करा हुआ है, ब्लर यहाँ पर ठीक ठाक निकल के आ रहा है। ब्लर को वैसे आप एडजस्ट भी कर सकते हो even after taking the photo, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। मैं यहाँ पर मैनुअली ब्लर को कंट्रोल कर रहा हूँ इस वाले फोन के। फिर बात करते हैं नाइट, अ, कैमरा की, तो यहाँ पर भी मैंने मल्टीपल फोटोज ली है, जैसे कि ये बिल्डिंग की photo in wide angle one X and ये वाला भाई जूम होके आ गया एकदम। और भाई मैंने सेल्फी भी ली है, मैंने एस ट्वेंटी फोर एफ ई के साथ में भी, जो कि सैमसंग का अभी लेटेस्ट रिलीज हुआ है, सेल्फी ली, बट इस वाले फोन ने जो निकाल के दिए ना रिजल्ट्स इन नाइट, वो भाई एस ट्वेंटी फोर एफ ई की नाइट फोटोग्राफी को भी बीट कर रहे हैं। स्पेशली ये वाली फोटो जो कि मैंने पोर्ट्रेट मोड में ली है, यहाँ पर भाई देखो एकदम डी एस एल आर लेवल की, अ, कलर ट्यूनिंग वगैरह करके दे रहा है ये वाला फोन। एकदम आईज को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लगने वाली फोटोज है। फिर भले आप ये वाली फोटो लो या फिर ये वाली फोटो लो। और इसी के साथ दोस्तों कैमरा मुझे काफी अच्छा लगा इस वाले फोन का। माइक्रोफोन की क्वालिटी आपने वीडियो वाले पार्ट में देखी ली कैसे निकल के आ रही है। बैटरी के बारे में बात करते हैं। ये वाला फोन भाई फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ में आता है, लेकिन जो हाईलाइटिंग पार्ट है ना
वो है भाई इसकी चार्जिंग। ये 120 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अब दुबई में एंड यूरोपियन मार्केट में इस वाले फोन के साथ में चार्जर नहीं आता है, बट अगर भाई मुझे ऐसा लगता है कि 10% चांसेस हैं इस फोन के इंडिया में लॉन्च होने के, लेकिन अगर लॉन्च होता है तो इंडियन मार्केट में जरूर से हमें चार्जर मिलने वाला है, बिकॉज ये वाला फोन मलेशिया में लॉन्च हुआ, इंडोनेशिया में लॉन्च हुआ, सब जगह चार्जर दिया है इन लोगों ने। सिर्फ ऐसी मार्केट में ये लोग चार्जर वगैरह नहीं प्रोवाइड करा रहे हैं फॉर एक्स वाई जेड रीजन। ये वाला फोन भाई लगभग 20 मिनट में 0 से 100 चला जाएगा विद 120 वॉट चार्जर एंड लगभग 45-50 मिनट में वायरलेसली 50 वॉट के चार्जर के साथ में आप इसको फुली चार्ज कर सकते हो फ्रॉम 0 टू 100। मुझे ऐसा लगता है कि बैटरी कैपेसिटी है जो 5000 एम ए एच, वो आज के स्टैंडर्ड में मतलब एकदम प्रीमियम फोन के अंदर, जो कि एक गेमिंग सेंट्रिक फोन भी हो जिसपे मतलब आप बहुत तगड़े वाले टास्क करने वाले पूरा दिन, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो, मुझे लगता है कि 5500 टू 6000 मिली एम्प आवर की बैटरी मिनिमम डालनी चाहिए थी इनको, but 5000 M H considering the price है, शिकायत नहीं कर सकते हैं यहाँ पर। स्पीकर की दोस्तों अगर बात करते हैं तो हमारे पास में स्टीरियो स्पीकर्स हैं, एक ये सेट नीचे देके रखा हुआ है, दो डॉट ऊपर भी देके रखे हुए हैं स्पीकर्स के। कैसा साउंड कर रहे हैं आप आगे सुन सकते हो। ये दोस्तों स्पीकर्स एज यू सॉ 85 86 डेसिबल का कंटिन्यूअस हमें प्लेबैक मिल रहा था, काफी अच्छा साउंड भी लगा मुझे इस वाले फोन के साथ में। लास्टली बात करते हैं हम लोग सॉफ्टवेयर के बारे में, जहां पर इस वाले फोन के साथ में एंड्रॉइड 14 मिलता है एंड हाइपर ओएस मिलता है, जैसे कि हम सबने एक्सपेक्ट किया था। कितने साल की सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगी अभी तक कुछ भी उसका मेंशन नहीं है, बट यूजर इंटरफेस जो ओवरऑल है वो काफी ज्यादा स्मूथ निकल के आ रहा है, कहीं पर भी लैग नहीं है। Xiaomi के यूजर इंटरफेस में मतलब तरह तरह के हमें फीचर्स मिल जाते हैं, वॉलपेपर कस्टमाइजेशन से लेके आइकन कस्टमाइजेशन तक, कंट्रोल पैनल को मतलब जो ये कंट्रोल सेंटर होता है इसको हम फुली कस्टमाइज कर सकते हैं। तो एम आई यू आई से लेके हाइपर ओएस तक का जो सफ़र है इसका मैंने बहुत ज़्यादा एंजॉय करा है, मुझे ये वाला यूज़र इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो भाई ये था, अ, Xiaomi 14T india में आ, आ जाए यार, मतलब मैं खुश हो जाऊंगा इस वाले फ़ोन को इंडिया में देख के, बिकॉज जो यूजर्स टारगेट करता है ना इंडियन कंज्यूमर्स को, ये वाला फ़ोन डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा, अ, पसंद आने वाला है दोस्तों। और इसी के साथ दोस्तों अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, हो सकता है ये वाली वीडियो Xiaomi तक पहुंच जाए और वो भाई इंडिया में इस वाले फ़ोन को लॉन्च कर दें। वीडियो में लाइक करना, शेयर करना, अपने दोस्तों के साथ में कॉमेंट कर सकते हो, मैं आपका डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा कॉमेंट सेक्शन में। और फिर भाई मैं आपसे मिलता हूं अपनी अगली वीडियो में।